नमस्कार दोस्तों मैं एक किसान भाई के खेत में खड़ा हूँ और इस नर्मे की पसल को आप देख रहे हो बड़ी ही सुन्दर लग रही है और सबसे बड़ी बात ये है कि इस नर्मे में हमारे वेस्टिज के प्रोडेक्ट को यूज किया गया है और हम इस खेत के किसान से पूछना चाहेंगे कि किस परकार से इन्होंने इसका पर्योग किया उपयोग किया और किन्होंने इनको ये सुझाव दिया कि वेस्टिज के एगरी प्रोडेक्ट को अपने खेत में यूज करें तो हम ये सारी बाते हम अपने किसान भाई से पूछन प्रगवार प्रदोंपरा राव सर के नजडी गे पहले पीछले सीजन से पहले पांच शे वर्सों तक मेरे पेदावाद नेग बराबर हो रही थी नर्मा पर्तीबी गांग लोकुंटल के इसाब से पर मेरे पास एक दिन आये दिपक सर्जी जोनमानगर से हैं दिपक जी स्वामी उन्होंने मुझे वेस्टीज प्रोडेक्ट के बारे में बताया कुछ डेमों दिखाएं उस डेमों में मुझे कुछ लगा विश्वास जगा उसके अंदर फिर मैंने सोचा चलो ट्राई मारते ह उसके हिसाब से मैंने प्रियोग किया और पिछले सीजन मेरी बंपर पैदावारी जो परती बिगा नो कुंटल के हिसाब से नर्मा पैदा हुआ था जो पहले इतनी आइट नहीं होती थी नहीं पैदावार अधिक होती थी और इस बार भी मैंने नर्मे के अंदर यूज किये हैं और विजाई से पहले मैंने परती बिगा के हिसाब से ग्रेनवल एक और पहली सिंचाई के साथ एक गोल्ड परती बिगा और एक एटीटू परती तीन बिगा और एक होमिक परती तीन बिगा के हिसाब से पहली सिंचाई के अंदर प्रियोग किया है और इसक वाइट फलाई भी नहीं है बिल्कुल भी यह देखो आप अच्छी तरहें है कि अभूत अच्छी बात बहुत परियों आप इसे क्सान बाईयों को क्या संदेश यूज करके देखो फिर उसका comparison करो कि वास्ता में इसका परिणाम है या नहीं है बिल्कुल तो दोस्तों आपने देखा किसान भाई के मुखजबानी आपने सुना कि ये product है किस परकार काम करते हैं और किस परकार इन्होंने परियोग किया और बिल्कुल समतकारिक जो है इसका परिणाम प्राप्त हुआ है बहुत ही अच्छे product है और मैं भी आपसे व्यक्तिकत रूप से कहना चाहता हूं कि वेस्टिस product के product जो है उनका परियोग एक बार अवश्य करें धन्यवाद